अगर आप न्यू यूट्यूबर हो तो आपको यह पता होगा कि जो यूट्यूब का टार्गेट है आपकी वीडियो पे एड लाने के लिए आपको 4000 घंडे का वाच टाइम और 1000 सब्सक्राइबर जरूरी है यह यूट्यूब का टार्गेट तो भी आपके जो वीडियो है उस पे एड आप आएगी आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से बताऊंगे कि आप अपना 4000 घंटे का वाच टाइम और 1000 सब्सक्राइबर कैसे काउंट कर सकते हैं सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में जाना है वहाँ पे वाइटी स्टूडियो को अपनी डेस्टॉप पे ल दो लाग चालीस अजार होते हैं वो भी बताऊंगे आपको कैसे काउंट करने हैं आपको वाच टाइम पे क्लिक करना है जब आप वाच टाइम पे क्लिक करोगे तो आपका कुछ इस तरीके से खुल जाएगा वाच टाइम अब उपर जो लिखा है लास्ट ट्वंटी एट अब आपको उस पे क्लिक करना है उसके बाद इस पे आएगा option last 365 days आपको सिरफ यही काउंट करने है अगर आप new youtuber है लास्ट 365 पे क्लिक करने के बाद आपका यह जो वाच टाइम मीनिट है वो जैसे मेरा बता रहा है अभी इतना 150,000 तो आपका कुछ इस तरीके से खुल जा अब आपको 240,000 का जो वाच टाइम मीनिट है वो कम्प्लीट करना है वो आपके बन जाएंगे 4000 घंटे अब सब्सक्राइबर आपको कैसे काउंट करने हैं सब्सक्राइबर के लिए भी आपको यह नीचे एक option दिया हुआ है सब्सक्राइब का option आएगा उस पे भी आपने क्लिक करना है उस पे जब आप क्लिक करोगे तो वो भी ऐसी स्क्रीन खूल जाएगी उस पे लिखा होगा last 28 days इस पे last 28 days पे आपको क्लिक करना है यहां पे भी last 365 days जो लिखे हुए हैं वहां पे क्लिक करना है इससे आपको पता चल जाएगा है कि आपका 365 days यानि कि 12 मनहीने में आपने कितने subscriber count किये हैं अब आप पूछोगे कि मैं 2,40,000 कैसे बन गया अगर 4,000 को आप 60 से multiple करोगे तो यह 2,40,000 minute count होगा जो आपका 365 दिन का target है यानि कि 4000 घंटे का watch time यह मैंने बहुत ही आसान तरीका बताया है आपको अपने watch time और subscriber count करने का आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी इस वीडियो related कोई भी क्वारी हो तो आप मुझे comment section में comment कर सकते हैं आज के लिए इतना ही take care bye bye